जैन्द कर्दिट्स आज हमारे क्रेस्ट कर्ष का डे थ्री और हम हेल्थे नाइजन का तो लाष्ट पार्ट उचको कवर करेंगे जिसके अंदर हम इवेफिकेशन ओप कैजवल्टीस फ्रेक्चर्स और फीजिकल इंटर लेंट के बारे में पढ़ेंगे जो आपसे कुछ को भी हमारी वीडियो रिक्रमेडी तर सकते हैं ताकि बो भी 60 और 26 एक्जाम के अंदर अल्फा ग्रेट सुन इसीत कर सके अल्फा ग्रेट पास सके तो केड़िट्स आज का सेसिन सुरू करते हैं सबसे पहले मारे पास में आता है हेल्थ राइजिंग का पार्ट सिर्यम आज बिद्धिक्रम साथ पार्ट के यगी इसके अंदर सबसे पहले हमवार पास अता है, फिसिकल हेल्फ और मैंटल हेल्थ का होती है, तो एक ट्स ब्लॉटिट्स है 보니까 Україं मेल्फ ने और ग्रेसियस इंध्या धने ही नें जो फिजिकल हेल्थ है उसकी क्या डेमिलिश प्प्लीट स है वो फिट है वो फिजिकली फिट है वो है लेकिन टबलो एच ने क्या दिया कम्प्लीट फिजिकल मैंटल सोशल जो कम्प्लीटी है उसी को ख थंड है जो इन्होंने पर डिइस्गा अप्सेंस जो इल्नियस की यह आपकुलिट फीजिकल मेंटल एंड सोचल वेल भीग बूट आप इंडिवीजोर सब्सक्राइब कि अंदिशने कि अप्सेंस अपकी अप्सेंस बाइब करते रहें और अप रिएगुलर आप कोई भी काम करने में पर आप शक्षम है आप बिना के सिंद्ट के नेक्स नमारे पास में आता है केड़ेट्स mental health, this is one refer to the successful performance of the mental function resulting in productive activities, fulfilling relationship with other people, ability to adopt the change and cope up with the adverse case, यह आप सब अगर आसानी से कर पारे, that is you are the mental fit, यानिकि जो mental जो हमनी सोचे समझने की सत्य अगर अच्छी है, हम सभी कामों वो अच्छे से अंजाम दे पारे, you are mentally healthy, इसके अजर आपको केड़ेट्स objective of health education by WHO, इसके objective क्या है, एक तो है कि आप जो medical services, health services आप उनको अच्छे से यूज़ कर सके, और एक जो individual होता है, वो एक community, country का क्या होता है, एक important हिस्सा होता है, इसलिए उसकी health को ensure करना हमारा दाय तो होना चीए, यह आपके objective है, next हमारे पास में आता है, characteristics of the healthy mind, अगर कोई इनसान healthy है, वो हमें कैसे पता चालेगा, that will be normal appetite, ठीक है, उसके बाद में calm होगा, careful outlook होगा, good temper, socially acceptable habits, well regulated instincts, यानि कि वो अच्छा सोचेगा, सभी के बारे में, normal physical vitality, receptivity to new idea, and sex consciousness, अगर यह सारी qualities उसके अदर है, तो हम पता लगा सकत हैं कि वो इनसान healthy है, measures to secure mental health, mental health को हम किस तरह से secure कर सकते हैं, और mental health को किस तरह से ensure कर सकते हैं, तो cadets favorable moment, school environment, regular medical examination, provision of the educational and vocational guidance, and then provision of the co-curricular activities, जैसे आपके school and college, जो co-curricular activities होते हैं, उन सब की मतल से हम इनसान को mentally fit रख सकते हैं, next section के अंदर हमार पास में आता है cadets fracture, जिस तरह से हमने bones पढ़ा था, bones के अंदर आपका skin और muscles के अंदर को ब्रेके जो रहा तो उसका bones बोलते हैं, लेकिन आपका bones के अंदर को ब्रेके जो रहा तो उसका fracture बोलते है, fracture is the distinct unity or break in the bone resulting in the dissolution of the sporting framework of the body, यानि कि आपकी bones के अंदर क indirect variance आप देखें गार, scogees के अंदर के अंदर क्या होगा, जहां पर आपको चोट लगी है वहीं पर आपकी bone ब्रेक्ष बोलते है, उससे थोड़ा दूर तूटे, उसका आपको distance place यानि कि जहां पर चोट लगी है, तो आपको indirect variance, थो फोर्सिबर मस्कुलर को रहा तो पर ब आपको बोलते है, through possible muscular contraction, इसका example है, cadets fatela, that is आपकी knee cavity, then disease of the bones, बहुत सारी bones की बीमारिया होती है, उससे भी आपकी fractures आ सकते है, next हमारे पास में आता है cadets classic question होती fractures, यह हते है simple and closed, compound and open, complete, simple and closed में क्या होगा, कि आपको अंदर fracture होगा, लेकिन skin आपकी intact है, skin के ऊपर कोई प जाए, next हमारे पास में क्या होगा, यानि आपकी हटी भी तूट जाए, skin भी फट जाए, और आपकी internal organs है, यह जो blood vessels है, nerves, lungs, etc, इन सब में आपको प्रोलम हो जाए, तो अब बोलेंगे complicated fracture, next हमारे पास में आता है cadets of the symptoms and signs, इससे क्या होगा, आपको fracture हो जाए, आपको moment करने problem आ रहे हो, आपको बहुत जाए, पेन हो रहा हो, वहाँ पे redness हो रहे हो, तो loss to the power, abnormal mobility, deformity and irregularity of bones, rating sound due to the broken bones, यानि कि आपको कट-कट की आवाज आने लगे जाए, तो इससे आपको पता सुल जाए, कि आपको fracture हो गिया है, तो आपको नजदी की hospital में जाकि आपको doctor से prescribe कर ले लेकिन आपके अगर ligaments and tissues के आज में तर्फ प्रोड्म हो रहे है, तो आप उसको क्या हो लेगे, इस प्रें, आपको कुछले साए, इस्प्रें क्या होता है, इस्टें क्या होता है, आप इजली answer दे सकते है, इसके बाद में को गरम पट्टी है, उसी क्या मोलते है, क्रीप यह क्या होती है, आपके warm होती है, elastic material से बनी होती है, और reducing swelling and moments, क्रीप इस्टें किसी भी चोट के दर्थ से आपको निजात दिलाती है, नेक्स सक्षन आता है, अमरे पास में क्यारिट्स, evacuation of casualties, यानि कि कोई भी natural climate हो जाए, जैसे flat हो जाए, earthquake, इत्यादी में क्या होता है, व earthquake, cyclone, tsunami, इत्यादी, flood बगरा आजाए, land sliding हो जाए, या फिर बहुत ज्यादा जैसे snow slats हो जाए, तो उसको आप casualties जो होती है, उसको आप इस तरह से बचाएंगे, इस दोरान, जो भी voluntary organization, जैपिस आप देखिए, क्यों को voluntary organization, रैट्टो सोसाइटी, या फिर आपका stand zone, ambulance association, home guards civil defense and the NCC cadets, जो जो आप पढ़ रहे हैं, NCC cadets का क्या role हो सकता है, उन सब को यहाँ पे medical organizations के द्वारा, इनको help के लिए पुलाया जाता है, और जो casualties होती है, उनको जल्दी से जल्दी वहाँ से हटाया जाता है, फिर जो आपको first aid है, वो important life saving role play करता है, इस दोरान, और आपका जो casualties immediately brought to the first aid post, तो cadets evacuation के लिए सबसे पहले आपको क्या करने पढ़ेगा, first aid post पढ़ाना पढ़ेगा, यानिकि आपको preparation करना है, after a casualty arise, उसको diagnose करना है, क्या कहां का चोट लगी है, कैसे लगी है, इस सब उन से verify करना है, उसके बाद में आपको treatment देना है, और cadets आपको कई ब requiring resensitational urgent surgeries, कोई ऐसा patient जिसको artificial respiration पर चाहिए, और surgery दोनों भोती ज्यादा जरूरी है, तो सबसे पहले आपको practical पर उनको रखना है, दूसरा cadets, cases requiring early surgery and possible resensitization, यानि उनको सास ले में को दिकतने हुरी surgery चाहिए, तो आप उनको second number पर रखेंगे, और तीसर ले में पर क्या कर सकते हैं, आस-पास जो घर है, उनसे आपके कपड़े बगर ला सकते हैं, कोई फरस्टेट कीट बगर रहा हो, वो इखटी कर सकते हैं, और जो भी casualties आ रही है, आप उनको मदद मुईया करवा सकते हैं, आने के बाद में आपने identify कर लिया, तो उनको treatment कहा देने, जैसी problem ऐसा उनको treatment देंगे, जिस तरह से आप उनको पूछना है कि वही है, ठीक है, और उसके बाद में जो crowd होएकर है, आगर वहाँ पी खटी और आप उनको remove कर देंगे, ताकि patient को आप एक खुला बहुल दे सके, क्योंकि fresh air is इतनी हो लेगा, उतना ही है, उनका mind हद्दी और उनको reassure करते रहे है कि आपको कुछ नहीं होने देंगे और आपको जल्दी medical services देखर के आपको बचा लेगे, नेस्ट आपको प्रेस्ट आपको चेक कर सकते हैं, इसके बाद में आपको bones अगर ब्रेक होई है तो आप उनको sling वगरा लगा कर उनको help provide करा सकते हैं, इसक तो हम आसा करते हैं कि आपको health and hygiene पूरा complete समझ में आगया होगा, फिर भी आपको अगर कोई doubt ने जाते हैं, तो आप comments के अंदर आ करके पूछ सकते हैं, obviously हर एक cadet के doubt का जवाब देगे, और cadets आप इन वीडियो को जादा जादा share करें, ताकि सभी cadets तक ये knowledge share हो, और वो भ पर फिर से याद दिला दे, आप में से बहुत सारे लोग request कर रहे हैं कि सर आप प्लीज हिंदी में पढ़ाईए, हिंदी में content पर अट कर रहे हैं, तो cadets हमने आपके लिए 1000 subscriber का जो target रख है, आप जल्दी से सभी लोग को share करके, अपने जो साथी हैं, उनको share करके 1000 subscriber जैसे ह मनपास हो जाएंगे, हम हिंदी के अंदर parallel best चला देंगे, तो cadets all the best for your exam आप अच्छे से त्यारी करते रहे हैं, और साथ में जो subjective जो part है आप उसको पढ़ते रहे हैं, हम भी notes पर रट करवा रहे हैं, आप उनको पढ़ते रहे हैं, और अच्छे से त्यारी कीजिए, आज ह अपने exam के अंदर अच्छा perform कर सकते हैं, और alpha grade लाने से आपको कोई रहे हैं, इन्हीं सुब कामनों के साइथ, अगले session के तयारी में, जय हिंद, बंदे मातर,